हेलो फ्रेंज, बॉलिवूड के गलियारों में आज क्या कुछ है खास, आए जानते हैं बॉलिवूड बस के साथ गुमनाम वी फैशन गर्ल मुगदा गोड से, अब इस एक्टर के साथ रह रही है लिविन रिलेशन में लंबे समय से फिल्मों से गायव अक्टरिस मुगदा गोड से इन दिनों आक्टर राहूल देव के साथ रिलेशन्शिप में है और दोनों लिविन में साथ रह रहे हैं राहुल देव मुगधा से उम्र में 18 साल बड़े हैं राहुल देव की शादी प्रीना से हुई थी लेकिन कैंसर के चलते उनकी मौत हो गई मुगधा और राहुल अपने प्यार को आए दिन सोशल मीडिया के जरिये जाहिर करते रहते हैं मुगधा ने अपनी पहचान फिल्म फैशन से बनाई थी इस फिल्म में इनके साथ साथ प्रियां का चोपड़ा और कंगनाता नौध में भी काम किया था फैशन के लिए मुगधा को फिल्म फेर बेस्ट फीमेल डेव्यू का नॉमिनेशन भी मिला था इसके बाद मुगधा मदूर बंडारकर की फिल्म जेल और हिरोईन में भी दिखी थी हालकि इसके पहले मुगधा ने कई हिंदी फिल्म में चुप चाप खड़े हो लेकर हम दीवाना दिल में भी काम किया है मुगधा गोटसे को कलास के टीवी शोग खतरों के खिलाडी में बतार कंटेस्टेंस भी देखा गया था आज मुगधा अपना वर्तिस्वा जनम दिर मना रही है और उन्होंने ये भी कहा था कि उन्हें इस मुकाम पे पहुचने के लिए काफी जादा संधर्श भी करना पड़ा बीटाउन के गल्यारों से एक बड़ी खबर ये है कि बॉलिवुड आक्ट्रेस करिश्मा कपूर जल्द ही अपनी दूसरी शादी की गोशना करने वाली है करिश्मा कपूर और उनके बोईफरिंड संधीब तोशनीवाल की शादी की रा आसान होती दिख रही है संधीब तोशनीवाल की पत्नी अश्रिता तोशनीवाल ने तलाक की सभी शर्तों को मान लिया है साथ ही करिश्मा के पापा रंधीर कपूर ने भी शादी के लिए रजामंदी दे दी है करिश्मा कपूर और उनके पहले पती संजे का एक साल पहले ही तलाक हो गया संजे ने करिश्मा से डिवोर्स के बार मॉडल प्रिया संचते से शादी भी कर ली अब करिश्मा के शादी के बंदन में बनने का समय आ गया है करिश्मा को कई बार संदीब तोशनीवाल के साथ स्पोट किया जाता है और संदी तोशनीवाल अब करिश्मा के घर के परफंक्शन में भी शामिल रहते हैं टीवी की दुनिया की होट आक्टरेस निया शर्मा जल्द ही विखेरेंगी बोल्ड अदाव का जादू जल्द आएंगी ट्विस्टेट थ्री में भी नजर एक हजारों में मेरी बहना है कि निया शर्मा कितनी बोल्ड हो गई है या आपको पताने की जरुवत नहीं है या यू एशिया की सबसे सेक्सी महिला नहीं कहलाती है निया शर्मा की होटनेस के चर्चे खूब होते रहते हैं अक्सर निया अपनी होटने से सोशल मीडिया का पारा बढ़ाए रहती है निया ने सबसे ज़ादा खबरे अपनी बोल्ल वेब सीरीज ट्विस्टेट से बनाई थी पहले सीजन के बाद बीते दिनों ही निया ट्विस्टेट 2 में नज़र आई थी अब निया के फैंस के लिए एक और खुशकबरी आ रही है कि निया अब ट्विस्टेट में दुबारा नज़र आने वाली है रिपोर्ट के मताब एक जल्द ही टीवी पर ट्विस्टेट 3 भी आएगा इस सीरीज के डायरेक्टर अनुपम सरोज ने हाली में सीरीज के थर्ड पार्ट को लेकर बात की भारती से नहीं बात कर रहे उनके हस्बिन हर्श क्योंकि अर्जिंटीना के एक मॉल में भारती ने उड़ा दिये 50,000 रुपे खत्रो के खिलाडी 9 के सबी सितारे अर्जिंटीना के लिए रवाना हो चुके हैं इस वक्त खत्रो के खिलाडी सीजन 9 की शूटिंग अर्जिंटीना में चल रही है यूँ तो सबी शूटिंग के साथ-साथ मस्ती भी कर रहे हैं हाली में भारती ने खुलासा कर दिया जिसे सुन उनके फैंस हैरान रहे गए भारती ने पती हर्ष के साथ एक मॉल में जाकर पचास हजार रुपे उड़ा दिये भारती ने अपने सोचल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर एक वीडियो पोस्ट की और ये वीडियो काफी फनी है वीडियो में भारती बता रही है कि वो छुट्टी वाले दिन पती हर्ष के साथ एक मॉल में आई थी यहां आकर उन्होंने पचास हजार रुपे उड़ा दिये इसके बाद उनके पती हर्ष उन से नाराज है और बात भी नहीं कर रहे है वीडियो देखकर आपको भी हसी आजाएगी भारती ने पिछले साल ही हर्ष लिमबाटिया से शादी की थी अब दोनों इस शो में साथ नजर आ रहे है बॉलिवुड की ऐसी तमाम अपडेट्स के साथ हम हाजर होते रहेंगे तब तक के लिए नमस्कार